CBSE Worldz में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हो कि class 10th के बोर्ड्स के एग्ज़ाम कैंसिल हो गए हैं और जो आपके रिजल्ट्स हैं वो objective criterion के बेसिस पे बनाए जाएंगे। तो अब सवाल ये उठता है कि objective criterion है क्या? तो इस बात को खुद हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने क्लियर कर दिया, समझा दिया कि किस बेसिस पे रिजल्ट बनाए जाएंगे। तो आप उनकी खुद बात सुन सकते हो।
जो ये हाई स्कूल है, इसकी परीक्षाओं को, वर्तमान में होने वाली परीक्षाओं को इसको निरस्त कर दिया है। अब इनको पदोन्नत करेंगे, प्रमोट करेंगे, लेकिन उसका एक सिस्टम तैयार करेंगे आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर, और जो उसका प्रैक्टिकल हुआ है, इन दोनों को जोड़ करके cbse को कहा गया है कि एक प्लान बनाए वो, ताकि उसका मूल्यांकन भी हो और उसी के आधार पर उसकी कक्षा में पदोन्नति भी हो।
तो आपने सुन लिया। तो जो रिजल्ट आपके बनाए जाएंगे वो internal assessment और जो आपके प्रैक्टिकल्स हैं उसके बेसिस पे बनाए जाएंगे। वैसे जो प्रैक्टिकल्स हैं वो आपके internal assessment के ही पार्ट हैं। तो यहाँ मैं प्रूफ से बताऊंगा आपको कि internal assessment है क्या। तो यहाँ मैं आपसे दो subjects के बारे में बात करूँगा, एक तो सोशल साइंस और दूसरा साइंस। तो पहले सोशल साइंस का हम देखते हैं। तो उसके लिए आपको जो लेटेस्ट सिलेबस है, रिवाइज जो सिलेबस है, उसकी तरफ आना पड़ेगा। तो ये मेरे सामने है लेटेस्ट सिलेबस सोशल साइंस का। तो यहाँ देख सकते हो जिसकी बात हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने की है, internal assessment, ये क्या है? तो ये आपके 20 मार्क्स के रहेंगे। पहली चीज़ इसमें ये है पीरियोडिक असेसमेंट, 10 मार्क्स का होगा ये। इसमें पेन पेपर टेस्ट जो कि हुआ होगा आपका, इसमें बहुत सारी चीज़ आ गई, जैसे क्विज हो गया, डिबेट हो गया, बहुत सारी चीज़ें तो नहीं हो पाई होंगी क्योंकि क्लासेस नहीं चल रही थी, लेकिन हो सकता है आप में टेस्ट वगैरह हुआ हो। तो यहाँ पर जो टेस्ट के मार्क्स हैं वो काउंट होंगे। एक बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है कि आपके जो प्री बोर्ड्स हैं वो internal assessment के पार्ट नहीं है। यहाँ पर कहीं पर भी प्री बोर्ड को काउंट नहीं किया गया है। ये पीरियोडिक टेस्ट है जिसको काउंट किया जाएगा आपके इस internal assessment में। तो इसमें देख सकते हो बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर आपका दूसरी चीज़ हो गया पोर्टफोलियो, ये 5 मार्क्स का होगा और इसमें आपका देखा जाएगा क्लास वर्क, असाइनमेंट आपने कैसे किया, और भी बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर है, पोर्टफोलियो के अंदर आएंगी। तो ये 5 मार्क्स का आपका है। और फिर सब्जेक्ट इनरिचमेंट एक्टिविटी, ये 5 मार्क्स का है आपका प्रोजेक्ट वर्क। तो आपने प्रोजेक्ट बनाया होगा consumer awareness, social issue, sustainable development में से किसी एक पे, तो ये 5 मार्क्स का आपका होगा। तो ये जो आपका 20 मार्क्स होंगे इसकी बेसिस से आपके रिजल्ट बनाए जाएंगे। अब इसे कैसे डिज़ाइन किया जाएगा, इसका पूरा क्या पैटर्न है, ये तो अभी पूरी तरह से क्लियर नहीं हुआ, पूरा पैटर्न बनाया जाएगा, लेकिन जिसकी बात की गई है internal assessment की वो ये है आपका। हो सकता है ऐसे कि आपका जैसे 20 में से जितना भी मार्क्स हो, मान लो 20 में आपने 18 मार्क्स आपको मिले हैं, तो इसी बेसिस पे आपका परसेंटेज निकाल दिया जाएगा, ठीक है, 18 इस तरह से आपका परसेंट बनेगा 90%, ठीक है, या जैसा भी वो मेथड यूज़ करें, बहरहाल internal assessment आपका ये है। तो सोशल साइंस का हमने देख लिया, चलिए साइंस का भी देख लेते हैं।
तो साइंस की हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ भी देखोगे तो यहाँ जो internal assessment है ये ट्वेंटी मार्क्स के होंगे, जिसमें आपका periodic assessment five plus five marks, subject enrichment यानी आपका जो प्रैक्टिकल वर्क्स हैं ये फाइव मार्क्स होंगे, और फिर पोर्टफोलियो फाइव मार्क्स। इसको थोड़ा डिटेल में हम देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। तो यहाँ पर internal assessment के बारे में क्या बात की गई है कि आपके जो फाइव मार्क्स हैं इसमें क्या होगा, थ्री पीरियोडिक टेस्ट जो कि आपके स्कूल वगैरह में हुए होंगे, उन तीन में से जो बेस्ट दो टेस्ट आपके होंगे, जिनमें सबसे अच्छे मार्क्स आए होंगे जिन दो में से, उसका एवरेज लिया जाएगा और ये देखा जाएगा कि आपके फाइव मार्क्स में से कितने आपको मिले। फिर अगला जो फाइव मार्क्स है वो कैसे मिलेगा, इसमें डाइवर्स मेथड ऑफ असेसमेंट यानी बहुत तरीके से इसे देखा जाएगा। जैसे आपका शॉर्ट टेस्ट हो गया, ओरल टेस्ट हो गया, क्विज कॉन्सेप्ट, यानी जो भी आपके स्कूल लेवल पे टेस्ट वगैरह क्विज वगैरह हुई होगी उसके बेसिस पर आपका ये फाइव मार्क्स होगा। फिर आपका सब्जेक्ट एनरिचमेंट, जैसा कि आपका प्रैक्टिकल हो गया, लेबोरेटरी जो वर्क हो गया, प्रैक्टिकल्स वगैरह जो आपने किए होंगे, जैसे आपका फाइल्स वगैरह जो बनाई गई होंगी, उसका आपको फाइव मार्क्स मिलेगा, ठीक है। फिर सी पार्ट है पोर्टफोलियो की बात क्या है इसमें, इसमें आपका क्लास वर्क हो गया और भी जो स्कूल में काम दिए गए थे स्टूडेंट को उसकी बात हो गई, तो ये भी फाइव मार्क्स के हो जाएंगे। तो साइंस की भी बात करें तो ये ट्वेंटी मार्क्स internal assessment के ये हो गए। इसी तरह और सब्जेक्ट का आप सिलेबस में देख सकते हो कि क्या-क्या चीज़ें काउंट की जाएंगी। सिंपल से अगर बात ये समझो कि जो भी स्कूल लेवल पर आपके काम किए गए हैं, चाहे वो आपका क्लास वर्क हो या जो इंटरनल टेस्ट वगैरह हो गए या लैब का वर्क हो गया, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आपके internal assessment में आएंगी। और हो सकता है इस ट्वेंटी को अपने ट्वेंटी में कितने मार्क्स आए हैं उसके बेसिस पर परसेंट बना दिया जाए। लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी प्री बोर्ड की बात नहीं की गई है, क्योंकि आपका प्री बोर्ड तो एटी मार्क्स का होता है, ट्वेंटी मार्क्स का तो होता नहीं है। और यहाँ टेस्ट की बात की गई है, कोई प्री बोर्ड की बात नहीं की गई है। आ, लेकिन अब ये स्कूल पे डिपेंड करता है कि इस चीज़ को वो कंसीडर करे। आ, प्री बोर्ड को वो टेस्ट में अगर काउंट कर ले, अगर मान लीजिए आपके स्कूल में कोई इस तरह का टेस्ट नहीं हुआ तो हो सकता है वो प्री बोर्ड में इसको काउंट कर ले, तो वो तो स्कूल पे डिपेंड करेगा। ओके, तो अब आप समझ गए होंगे ये objective criterion क्या है। ये बेसिकली आपका internal assessment है जिसके बेसिस पे आपके रिजल्ट बनेंगे। अगली वीडियो मैं एक ले आऊँगा, उसमें यह बात हो जाएगी कि आगे अब आपको क्या करना है, आगे क्या स्टेप लेने हैं और आगे क्या तैयारी करनी है, इसके बारे में मैं अगली वीडियो में डिस्कस हो जाएगा। ओके, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर करिए, और चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Okay, thank you.